हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube channel English literature 247 में। This is Hanif and today I am going to discuss some very important questions related to sentence improvement. तो आज की इस वीडियो में हम जो डिस्कस करेंगे वो sentence improvement से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। इससे पहले हमने कई सारी वीडियोस को बनाई है sentence improvement में। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने आज की इस वीडियो को। Before starting the video I would like to tell you, if you want PDF of these questions you can join our Telegram channel और वहां से आप इन क्वेश्चंस की पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है that means कि 51 नंबर का, my father advised me to shun bad peers. यहाँ पे यूज़ किया गया है शन। शन की मीनिंग होती है बचना और पियर्स की मीनिंग होती है साथी या फ्रेंड। तो मेरे पिता ने मुझे एडवाइस किया कि बुरे लोगों की संगत से बचिए, बुरे लोगों की सोहबत से बचिए। तो ये सेंटेंस आपका बिल्कुल करेक्ट है, आंसर होगा ए। यदि यहाँ पे शन का प्रयोग नहीं किया गया होता तो अवॉइड का प्रयोग करना भी सही है। Next question is 52, he only married her for her money. इस सेंटेंस की मीनिंग होती है कि उसने उससे सिर्फ उसके पैसे के लिए शादी किया। अब ओनली क्या होता है कि ओनली का हम जिस वर्ड जिस वर्ड के आगे पीछे यूज़ करते हैं तो उसी को क्वालिफाई करता है या उसी में कुछ मीनिंग जोड़ता है। तो इसमें देखेंगे पहला sentence he married her only for her money, ये जो पहला सेंटेंस है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि उसने उससे सिर्फ उसके पैसे के लिए शादी किया। दूसरा सेंटेंस है only for her money he married her, third he married her for her money only, और ये तीसरा सेंटेंस भी सही है। That means कि फर्स्ट सेंटेंस और थर्ड सेंटेंस, ये दोनों सेंटेंस को यूज़ किया जा सकता है और ये दोनों सेंटेंस करेक्ट होंगे, क्योंकि दोनों सेंटेंस में ओनली जो होता है मनी को क्वालिफाई कर रहा है, मनी में कुछ मीनिंग ऐड कर रहा है और इस वजह से ये दोनों सेंटेंस आपके करेक्ट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 53, और 53 है कि my daughter is going to take her final examination next month. मेरी जो डॉटर है वो अगले महीने में अपना फाइनल एग्जामिनेशन देने जा रही है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जब भी हम एग्ज़ाम देने की बात करते हैं, एग्ज़ाम देने के लिए हम टेक का प्रयोग करते हैं, क्योंकि आप हिंदी में बोलते हैं कि मैं एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ और उसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो उसके लिए गिव का प्रयोग करते हैं। गिव का प्रयोग करना बिल्कुल रॉन्ग है, या तो आप टेक का प्रयोग कर सकते हो या अपीयर का प्रयोग कर सकते हो। तो चूंकि यहाँ पे टेक का प्रयोग किया गया है, यह सेंटेंस हमारा बिल्कुल करेक्ट है, इस वजह से हम कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं करेंगे और आपका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। Next question is 54, Thomas Kayfol the gunman killed two persons near the Texas A and M University, asked forgiveness for shooting the officers. इसमें आपको फिल करना है कि किलिंग के स्थान पे क्या आएगा। तो आप सभी को पता है कि जब भी हमें यूज़ करना होता है किसी भी वर्ब का आईएनजी फॉर्म, उससे पहले is, am, are, was, were का होना बहुत ही ज़रूरी होता है और यदि इनका प्रयोग नहीं किया गया है तो सेंटेंस सही नहीं होता है। तो जैसा कि यहाँ पे सेंटेंस यूज़ किया गया, गनमैन हमारा ये सब्जेक्ट है, उसके बाद में इज एम आर वॉज और होना चाहिए जो कि नहीं यूज़ किया गया है। तो ऑप्शंस में देखेंगे तो सही आंसर क्या होगा, सही आंसर हमारा बी होगा, हु को यूज़ कर देंगे और हु एक रिलेटिव प्रोनाउन का काम करेगा जो कि पहले सेंटेंस को बाद के सेंटेंस से कनेक्ट करेगा। तो ये बी वाला हमारा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा और इसकी मीनिंग हो जाएगी थॉमस कैफल जो कि गनमैन है, हु यानी कि जिसने किल किया दो पर्सन्स को नियर टेक्सास के, तो ये हमारा सेंटेंस सही हो जाएगा। Next question is 55, Manoj is so credible. दो वर्ड हमारे पास होते हैं, एक होते हैं क्रेडिबल। क्रेडिबल की मीनिंग होती है विश्वसनीय, यानी कि जिस पे विश्वास किया जा सके, विश्वसनीय होता है। इनक्रेडिबल हो जाएगा अविश्वसनीय, उसको अतुल्य यूज करते हैं, पॉजिटिव सेंस में यूज किया जाता है। और यहाँ पे एक वर्ड यूज किया गया है क्रेडुलस। क्रेडुलस मीन्स क्या होता है, जो विश्वसनीय होता है, ये पॉजिटिव सेंस में यूज किया जाता है। अगर कोई क्रेडिबल व्यक्ति है दैट मीन्स वो विश्वसनीय व्यक्ति है, उस पर विश्वास किया जा सकता है। लेकिन जब हम क्रेडुलस की बात करते हैं तो ये ऐसा व्यक्ति होता है जो भोला भाला होता है, बुद्धू टाइप का होता है, ये किसी की बहकावे में आ जाता है, किसी की बातों को बहुत ही जल्दी यकीन कर लेता है, तो ये निगेटिव वर्ड होता है। अगर यहाँ पर देखें तो Manoj is so credible that he immediately believed my story. तो जो मनोज है वो बहुत ज़्यादा भोला भालू है, भोला भाला है, बहुत ही बुद्धू टाइप का है और वो उसने मेरी स्टोरी को बहुत जल्दी विश्वास कर लिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, बी क्रेडुलस, यानी कि जो दूसरों की बहकावे में आ जाता है, जो दूसरे की बातों पे बहुत जल्दी विश्वास कर लेता है। तो सही आंसर इसका होगा B. Next question is 56, please send the letter on the address given below. तो जब भी हम एड्रेस की बात करते हैं, एड्रेस के लिए हम ऐड का प्रयोग करते हैं, इस वजह से इस सेंटेंस में ऑन का प्रयोग करना बिल्कुल रॉन्ग है, यहाँ पे ऐड का प्रयोग किया जाएगा, तो आपका सही आंसर ए होगा। Next question is 57, all these events are associated. जब हम एसोसिएट की बात करते हैं तो इसकी मीनिंग होती है संबंधित। जैसे हमने कहा he is associated with him, तो जब भी एसोसिएट की बात करते हैं उसके बाद विद का प्रयोग करते हैं और यहाँ पर एसोसिएटेड बिल्कुल सूटेबल वर्ड नहीं है तो इसको हम हटा देंगे। तो सही वर्ड क्या हो जाएगा, सही वर्ड जो हम चुने, चुनेंगे यहाँ पे वो होगा बी वाला, B is the right answer. यानी कि जितनी भी घटनाएँ हैं वो इस लिंक चेन से संबंधित हैं, अटैच्ड है, इससे जुड़ी हुई हैं। Next question is 58, instead of his hard work he did not succeed. दो वर्ड आपके पास है यहाँ पे, एक तो इंस्टेड ऑफ होता है और दूसरा होता है इंस्पाइट ऑफ। दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि इंस्टेड ऑफ की मीनिंग होती के बजाय और इंस्पाइट ऑफ की मीनिंग होती के बावजूद। तो दोनों में डिफरेंस आपको समझ आ गया होगा। अब ये कहना चाहते हैं कि हार्ड वर्क के बावजूद, यानी उसने हार्ड वर्क किया इसके बावजूद भी वो सक्सीड नहीं हुआ। तो सही आंसर क्या होना चाहिए था, सी होना चाहिए था, बजाय नहीं होगा, के बावजूद होगा। So C is the right answer. Next question is 59, Seeing no way to escape the thief suited to inspector. ये कहना चाहते हैं जो थीफ था उसको कोई रास्ता नहीं उसको मिला भागने का, इस वजह से उसने क्या किया, इंस्पेक्टर को हवाले कर दिया, अपने आप को इंस्पेक्टर के हवाले कर दिया, यानी कि सरेंडर कर दिया। तो इस वजह से जो सही आंसर आपका होगा सी होगा, he surrendered to the inspector. Next question is 60, और 60 नंबर का है if you want to catch the first flight, अगर आप पहली फ्लाइट को कैच करना चाहते हैं यानी कि पकड़ना चाहते हैं, you may leave now, तो तुम्हें इसी वक्त जाना होगा। ये कहना चाहते हैं यदि तुम पहली फ्लाइट को कैच करना चाहते हो तो तुम्हें इसी समय निकलना होगा। यहाँ पर नेसेसिटी की बात कर रहे हैं, इस वजह से हमें मस्ट का प्रयोग करना होगा, आपको इसी समय ज़रूर जाना होगा if you want to catch the first flight. So C is the right answer. Next question is 61। She is improving her pronunciation of English with a view to becoming. कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं, देखिए आप सभी को पता है कि जब भी हम टू का प्रयोग करते हैं, टू के बाद हमेशा हम वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। यदि किसी अदर फॉर्म का प्रयोग कर देंगे तो रॉन्ग हो जाएगा। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हैं जहाँ पे टू का प्रयोग किया जाता है उसके बाद भी हम वर्ब के आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे कि यहाँ पर यूज़ किया गया with a view to, with a view to की मीनिंग होती के उद्देश्य से, और यहाँ पे टू का प्रयोग किया गया लेकिन इसके बाद हमेशा आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। और यही नहीं, इसके अलावा, इसके अलावा भी कई सारे होते हैं, जैसे विद अ व्यू टू हो गया, इज़ यूज टू हो गया, एडिक्टेड टू, अकस्टम टू। तो ये सारे वर्ड के साथ हम क्या यूज़ करते हैं, टू का प्रयोग करते हैं, लेकिन इसके बाद भी आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बिकमिंग हो जाएगा, B is the right answer. Next question is 62। The gold is a precious, precious metal. जो गोल्ड है वो प्रीशियस मेटल है। गोल्ड हमारा कौन सा नाउन है, एक हमारा मटीरियल नाउन है, और मटीरियल नाउन से पहले हम दा का प्रयोग नहीं करते हैं यदि वो स्पेसिफिक नहीं है। तो इस वजह से सही आंसर आपका होगा फर्स्ट, यानी gold is a precious metal. Gold है एक बहुत ही कीमती धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 63, और 63 में है कि ओल्ड हैबिट्स डाई हार्डली। दो वर्ड आपके पास होते हैं, एक तो हार्डली होता है, दूसरा हार्ड होता है। दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि हार्डली का प्रयोग करते हैं हम नेगेटिव सेंस में, जबकि हार्ड का प्रयोग करते हैं पॉजिटिव सेंस में। जैसे कि आपसे बोला जाए कि वो जो व्यक्ति है वो रेयर केस में काम करता है तो ही हार्डली वर्क्स, यानी कि बहुत ही रेयर केस में काम करता है। और हमें कहना है कि वह बहुत ही मेहनत करता है तो हम बोलेंगे ही वर्क्स हार्ड। तो हार्ड पॉजिटिव सेंस में यूज़ करते हैं, हार्डली नेगेटिव सेंस में यूज़ करते हैं। यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि जो पुरानी आदतें होती बहुत ही मुश्किल से जाती हैं, इस वजह से हमें सी का प्रयोग करना होगा, die hards. Next question is 64। I want to dispose of. Dispose of एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इसका जो सही वर्ड होता है वो डिस्पोज के बाद में सिंगल एफ होता है, डिस्पोज ऑफ होता है, और इसकी मीनिंग होती है ठिकाने लगा देना, यानी कि I want to dispose of all my old furnitures immediately. मैं अपने सारे फर्नीचर जो हमारे ओल्ड फर्नीचर्स हैं उनको तुरंत ही इमीडिएटली ही डिस्पोज ऑफ ठिकाने लगाना चाहता हूँ। So the correct answer is D. Next question is 65।
Plants can not grow without sunshine. ये कहना चाहते हैं जो प्लांट्स होते हैं, पौधे होते हैं, वो सूरज की किरणों के बगैर उग नहीं सकते हैं। तो ये सेंटेंस आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं रियलिटी में ऐसा होता है कि यदि उनको सूरज की किरणें नहीं मिलें तो उग नहीं सकते हैं, ग्रो नहीं कर सकते हैं। So the given answer is absolutely correct and the option B would be correct. So B is the right answer. इसमें एक आंसर और यूज किया गया है सी वाला, plants do not live in darkness. जो प्लांट्स होते हैं वो डार्कनेस में नहीं रहते हैं, यानी कि जहाँ पे सूरज की किरणें नहीं पहुँच पाती हैं वहाँ पे प्लांट्स नहीं रह सकते हैं। तो सी वाला आंसर भी आपका करेक्ट है। Next question is 66। There were times in his life when he struggled for one square meal a day. सबसे पहले इसकी मीनिंग समझेंगे, स्क्वायर मील की मीनिंग क्या होती है। तो स्क्वायर मील की मीनिंग होती है भर पेट खाना। क्या मीनिंग होती है? भर पेट खाना। ये कहना चाहता है there were times in his life, उसके ज़िंदगी में कुछ ऐसे वक्त थे, कुछ ऐसे लम्हात थे, when he struggled, जब वो संघर्ष करता था, for one square meal a day, दिन में एक टाइम भोजन के लिए भी वो संघर्ष करता था। तो ये जो सेंटेंस है आपका बिल्कुल करेक्ट है, इसमें किसी प्रकार की कोई मिस्टेक नहीं है। हाँ, यदि यहाँ पर क्या लिखा होता, ही केप्ट होता, ही केप्ट स्ट्रगलिंग, जैसे यहाँ पर कीप्स के स्थान पे केप्ट अगर होता तो ये ज़्यादा सुटेबल ऑप्शन होता, लेकिन चूंकि ऐसा यहाँ पर है नहीं तो हम जाएंगे डी वाले पे, no improvement is required. So D is the right answer. Next question is 67। Each and every one of you are guilty of some crime और अनदर। ये कहना चाहते हैं कि आप में से हर एक व्यक्ति होता है किसी न किसी क्राइम का गिल्टी है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जब भी हम ईच और एवरी का प्रयोग करते हैं, ईच और एवरी के बाद आने वाला नाउन हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होता है और इसके साथ आने वाला वर्ब भी हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होता है। इसको हम कई तरह से यूज करते हैं। एक तो हम सिंगल एवरी मैन का प्रयोग कर देते हैं, कभी-कभी ईच और एवरी के बाद ऑफ का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि हमने कहा each of the boys every man use किया, और कभी-कभी इसको एंड से जोड़ा जाता है, जैसे कि each man and each woman, every boy and every girl. ये सारी कंडीशंस में आने वाला वर्ब हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगा। जहाँ पे आर का प्रयोग किया गया ये आपका रॉन्ग है। इस यहाँ पे देखेंगे कहाँ पे यूज़ किया गया है, तो इसका प्रयोग किया गया है ए वाले सेंटेंस में, और ये सेंटेंस आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 68। तो 68 नंबर का क्वेश्चन है कि let you and I go together. तो प्रोनाउन के चैप्टर में आप देखेंगे जब भी उसमें पढ़ाता हूँ तो डिस्कस करता हूँ कि जब भी हम लेट की बात करते हैं तो नॉट ओनली लेट, जब भी हम यूज़ करते हैं लेट है, बट है, एक्सेप्ट है एंड ऑल प्रीपोजिशंस, सभी प्रीपोजिशंस के बाद में जब भी हमें प्रोनाउन का कोई भी केस यूज़ करना होता है तो हम प्रोनाउन के ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग करते हैं। आप सभी को पता है कि प्रोनाउन का जो सब्जेक्टिव केस होता है उसको सब्जेक्ट के स्थान पे यूज़ किया जाता है और ऑब्जेक्टिव केस को हम ऑब्जेक्ट के स्थान पे यूज़ करते हैं। उसी तरीके से लेट के बाद भी प्रोनाउन को ऑब्जेक्टिव केस आता है। चूँकि यू का दोनों केस सेम ही होता है, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव, तो यहाँ पे यू का प्रयोग किया जाएगा, लेकिन आई के स्थान पे क्या होना चाहिए, मी होना चाहिए। तो आपका सही आंसर हो जाएगा B, let you and me go together. Next question is 69 और 69 नंबर का क्वेश्चन है कि he summarily dismissed what his son told him in a fit of rage. यहाँ पे रेज मिसिंग है, in a fit of rage है, और आपको यहाँ पे फिल करना है क्या आएगा। तो in a fit of rage की मीनिंग होती है गुस्से में। इसमें अगर देखेंगे तो आपका सही आंसर हो जाएगा in a fit of rage he summarily dismissed, गुस्से में उसने हर चीज़ को डिसमिस कर दिया जो कुछ भी उसके बेटे ने उससे कहा था। So A is the right answer. Next question is sixty, seventy है, being ill he came to work. ये कहना चाहते हैं बीमार होकर के वो काम पे आया, तो ये सही नहीं होगा। बेसिकली ये कहना चाहते हैं कि बीमार होने के बावजूद वो काम पे आया, और के बावजूद की मीनिंग क्या होती है, दो वर्ड हमारे पास होते हैं, एक तो डिस्पाइट माने भी के बावजूद होता है और इंस्पाइट ऑफ की मीनिंग भी के बावजूद होता है। लेकिन चूँकि डिस्पाइट के साथ जो कॉम्बिनेशन है वो सही नहीं है, इस वजह से हम जाएंगे इंस्पाइट ऑफ में, और सही आंसर आपका सी हो जाएगा। In spite of being ill he came to work, बीमार होने के बावजूद भी वो काम पर आया। So C is the right answer. Next question is, uh, 71, और 71 नंबर का है she had realised that she had seen him before, उसने ऐसा महसूस किया कि उसने उसको पहले देखा है। तो यहाँ पे हैड की कोई ज़रूरत नहीं, हमें यहाँ पे सिंपल पास्ट का प्रयोग करना होगा, और सिंपल पास्ट में हमारे पास जो ऑप्शन है वो बी है, B is the right answer. लेकिन आप ध्यान रखेंगे यदि यहाँ पे सिंपल पास्ट कोई ऑप्शन नहीं होता तो हम कौन सा, हम इसमें नो इंप्रूवमेंट लगाते। Next question is 72, she is willing to help you, यानी कि वो इच्छा कर रही है तुम्हारी मदद करने की, उसकी इच्छा है, और ये सेंटेंस आपका बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए D is the right answer. Next question is 73, और 73 के hundreds of children are deaf born every year. तो जब भी हम यूज़ करते हैं डेफ बॉर्न नहीं होता है, बॉर्न डेफ यानी कि पैदाइशी बहरे। तो जब पैदाइशी बहरे की बात करते हैं तो बॉर्न डेफ का प्रयोग करते हैं। अब देखेंगे किस सेंटेंस में बॉर्न डेफ का प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पर देखेंगे यूज़ किया गया सी वाले में, सी में लिखा है कि बॉर्न डेफ एवरी ईयर, यानी कि सैकड़ों बच्चे हर साल बहरे पैदा होते हैं। So C is the right answer. Next question is 74, और 74 नंबर का है the medicine must be take by you. आप सभी को पता होना चाहिए कि जब भी हम मॉडल्स की बात करते हैं, मॉडल्स क्या होते हैं, जैसे कि मस्ट है, will, shall, should, would, can, could, may, might, must, ये सारे मॉडल्स होते हैं। यदि इसके बाद में बी का प्रयोग किया गया है तो ये बी के बाद में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है और ये पैसिव बन जाता है। कभी भी मॉडल के बाद में बी का प्रयोग किया गया तो उसके बाद हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है और वो पैसिव बन जाता है। इस वजह से यहाँ पे हमें वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना होगा और सही आंसर हो जाएगा बी। इसकी मीनिंग हो जाएगा medicine must be taken by you, यानी तुम्हारे द्वारा दवाई ज़रूर ली जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन होगा वो 75 है, और 75 नंबर का है we stayed in Mumbai in 5 days.
तो ये कहना चाहते हैं हम लोग मुंबई में स्टे किए फाइव डेज़ में, फाइव डेज़ में नहीं बल्कि पाँच दिन के लिए। और जब हम पाँच दिन के लिए बात करते हैं तो या तो हम सिंस का प्रयोग करते हैं या फॉर का प्रयोग करते हैं। जब भी हमारे पास पॉइंट ऑफ टाइम होता है यानी कि निश्चित समय होता है तो वहाँ पे सिंस का प्रयोग किया जाता है, और जब हम अनिश्चित समय की बात करते हैं तो वहाँ पे फॉर का प्रयोग किया जाता है। चूँकि यहाँ पे टाइम जो है अनिश्चित है इस वजह से हम फॉर को जाएंगे। So B is the right answer. ये रहे हमारे आज के क्वेश्चन, हमें उम्मीद है आपको जरूर समझ आए होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.